लखनऊ में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। पुलिस की फायरिंग में हिस्ट्री शीटर नितिन कुंडी के पैर में गोली लग गई, जबकि उसका साथी शेखर कौशल अंधेरे का फायदा उठाकर भाग गया। पुलिस उसकी तलाश कर रही है। नितिन कुंडी को राम मनोहर लोहिया अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। नितिन कुंडी शातिर अपराधी है। उसके खिलाफ हत्या, लूट समेत 8 मुकदमे दर्ज हैं। पुलिस ने बताया कि चिन्हट के देवा रोड पर नितिन के पहुंचने की सूचना मिली थी। पुलिस की टीम ने घेराबंदी की थी। थोड़ी देर बाद बिना नंबर प्लेट के 2 कार सवार पहुंचे। पुलिस ने रोका तो पीछा किया तो फायरिंग शुरू कर दी।
देखिए, आपकी जानकारी में लाना चाहूँगा, ये दिनांक 19 की रात्रि में लगभग 8:30-9 बजे करीब में घटना घटी थी, जिसमें ओवरब्रिज के ऊपर फायरिंग की गई थी बलेनो गाड़ी के ऊपर। कई राउंड फायर हुए थे उसमें। उस घटना में जो बदमाश थे और जो गाड़ी ट्रैक की गई थी, आज प्रातःकाल में मुखबिर की सूचना पर ये सूचना मिली थी कि कुछ संदिग्ध लोग बिना नंबर की गाड़ी में घूम रहे हैं। इस सूचना पर SHO Chinhat और जो SOG की टीम है वो एक्टिव हुई और जब तलाशी ली जा रही थी तो उस दौरान में सलेटी रंग की गाड़ी, जिसकी टॉप जो है ब्लैक थी, ये गाड़ी मिली। इसको रुकने का इशारा किया गया। इनके द्वारा गाड़ी में से जब फायर हुआ तो इस गाड़ी को चेज करते हुए यहाँ पर दयाल कॉलोनी के पीछे के इलाके में इसको ट्रैक डाउन किया गया है। यहाँ से जब बदमाशों ने निकल के भागने का प्रयास किया तो जवाबी फायरिंग में एक बदमाश की टांग में गोली लगी है, जिसकी पहचान नितिन कुंडी नाम के बदमाश के रूप में हुई है। इसके पास से 32 बोर का पिस्टल घटना के दिन प्रयुक्त हुआ था और आज भी प्रयुक्त हुआ है। इस बदमाश का HS number 63A है और थाना चिन्हट का ही HS है। इसका एक साथी जो गाड़ी में सवार था वो मौके से भागने में सफल हुआ है। अभी बदमाशों की तलाश की जा रही है और जो बदमाश घायल हुआ था उसे हॉस्पिटल भेजा गया है।